इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे यूरोपियन टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले सेकेंड मैच के बारे में। दोस्तों आज का जो सेकेंड मैच है वो दोस्तों डीसीसी और दोस्तों BYR टीम के बीच खेला जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों ये मैच शाम के छः बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का स्टैट्स जानने को मिलेगा, उनका दोस्तों अभी तक टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है बॉलिंग से, बैटिंग से, कब दोस्तों वो बैटिंग करने आते हैं, कौन से बॉलर दोस्तों कब बॉलिंग करेंगे और आज के मैच में दोस्तों आप जो कॉम्बिनेशन बनाओगे तो स्मॉल लीग में दोस्तों आप किस तरह से टीम बनाओगे, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप किस तरह से प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो, प्लेयर को दोस्तों किस तरह से रोटेट कर सकते हो, सभी कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। यदि आप दोस्तों इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो और यदि कोई क्वेश्चन हो, यदि आप खुद से टीम बनाते हो तो बाई चांस कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो नीचे दोस्तों आप कॉमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी दोस्तों मैं अभी आपको कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है और दोस्तों टॉस के अकॉर्डिंग मेरे को उसमें से कोई भी चेंजेस करना होगा तो आपको फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं फिर से अपडेट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों नीचे आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा ना वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का आज का दोस्तों मैच नंबर थ्री का रहेगा, जो दोस्तों टीएसटी और दोस्तों आईपीसी के बीच खेला जाएगा। अब बात करें दोस्तों हम लोग डीसीसी और दोस्तों BYR के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको ऑल फीट और दोस्तों कैचेस का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इस मैच में दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से आप जिसको भी रखना चाहते हो रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, because दोनों ही बैट्समैन इतना नीचे बैटिंग करने आते हैं कि दोस्तों इन्हें बहुत ज़्यादा बॉल ही नहीं मिलता है खेलने के लिए कि आपको बहुत ज़्यादा रन स्कोर करे और आपको दोस्तों फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड करे। और फीट के बारे में बात करें तो ये दोस्तों सिक्स राउंड बैटिंग करने आते हैं और इस टूर्नामेंट में दो मैच खेले, फर्स्ट मैच में बैटिंग ही नहीं आया था और सेकेंड मैच में बैटिंग आया भी तो दोस्तों जीरो रन स्कोर किए। वहीं दोस्तों बात करें कैटिस का कैसा रहा है तो दोस्तों ये सेवेंथ राउंड बैटिंग करने आए थे लास्ट दो मैच में और दोनों ही मैच में दोस्तों टोटली फ्लॉप गए थे, ध्यान रखिएगा जीरो रन स्कोर किए हुए हैं ये भी दो मैच में। तो that's why दोस्तों मैं बोल रहा था आप जिसको भी रखना चाहते हो रख लो। मैं राइट now दोस्तों ऑलफीट के साथ जा रहा हूँ, क्यों, इसके पीछे मैं आपको रीजन बताता हूँ। Because देखो डीसीसी का जो बॉलिंग लाइनअप है ना दोस्तों काफ़ी स्ट्रांग है, तो हाई चांस है कि दोस्तों सामने वाले टीम का विकेट गिरेगा और यदि दोस्तों सामने वाले टीम का विकेट गिरेगा तो हाई चांस है कि जो अगेंस्ट टीम है उनके विकेट कीपर को मैक्सिमम कैच आ सकता है। तो that's why दोस्तों मैंने ऑलफीट को टीम में रखा है। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में बी अली बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, ओपन बैटिंग करने आ रहे हैं और अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं। इस टूर्नामेंट में दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से इकहत्तर रन स्कोर किए हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको सैकुर का ऑप्शन मिलेगा। आप दोस्तों स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो बट ग्रैंड लीग में चाहते हो इन्हें ड्रॉप करके अदर प्लेयर पे रिस्क लेना तो आप वो भी ले सकते हो क्योंकि परफॉर्मेंस स्टिल एवरेज रहा है।
दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 24 रन स्कोर किए और दो मैच में दोस्तों बॉलिंग भी तो देखो सिर्फ और सिर्फ एक ओवर बॉलिंग किए थे, that's why दोस्तों मैं बोल रहा था। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको सोलोमन का ऑप्शन मिलेगा, उतने खास ऑप्शन नहीं है दोस्तों, आप ड्रॉप करके चल सकते हो। परफॉर्मेंस देखे कैसा रहा है तो दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से सिर्फ और सिर्फ दस रन स्कोर किए हैं। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको ए नाजिर का ऑप्शन मिलेगा। ए नाजिर दोस्तों सभी मैच में सेकेंड राउंड बैटिंग करने आते हैं। परफॉर्मेंस देखें तो दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से बारह रन स्कोर किए हैं। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस असलम का ऑप्शन मिलेगा। उनतीस परसेंट जनता ने इन्हें टीम में रखा है और जहां तक मुझे लगता है इसलिए इन्हें रखा है क्योंकि ये ओपन बैटिंग करने आ रहे हैं, लेकिन स्टिल दोस्तों परफॉर्मेंस उतना खास नहीं रहा है। अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से सिर्फ और सिर्फ पाँच रन स्कोर किए। तो मैं दोस्तों यहाँ पे क्या रिकमेंड करूंगा, यदि दोस्तों आप ऐसे कोई ऐप पे खेलते हो जहाँ पे आप दो बैट्समैन के साथ जा सकते हो तो आप भी अली और दोस्तों ए साकुर को ट्राई कर सकते हो। यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी है तो आप क्या करोगे, ए नाजिर नहीं तो नीचे से एस असलम, ये दोनों में से दोस्तों आप जिसको भी रखना चाहते हो रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से तो यूमर बहुत ही अलग फॉर्म में चल रहा है यार, हम लोग ड्रॉप चाह के भी नहीं कर सकते यार। दो मैच इन्होंने खेला है, दोनों मैच में क्या इस बंदे ने बैटिंग किया है यार। अभी तक दो मैच में इन्होंने आपको बैटिंग से 107 रन स्कोर कर चुके हैं और इस टूर्नामेंट के दोस्तों राइट now सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर भी है और सभी मैच में दोस्तों ओपन बैटिंग भी करने आते हैं, तो ड्रॉप तो दोस्तों हम लोग को करना ही नहीं है। नीचे आएगा ए अली, ये भी दोस्तों अच्छे हार्ड हिटर बैट्समैन है, इन्होंने भी दोस्तों परफॉर्मेंस लाजवाब किया अभी तक टूर्नामेंट में। दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 64 रन स्कोर कर चुके हैं और ये भी दोस्तों सभी मैच में यूमूर के साथ ओपन बैटिंग करने आते हैं। नीचे आएगा क्यू मोहम्मद, आपको सभी मैच में दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों आपको सभी मैच में सेकेंड राउंड नहीं तो थर्ड राउंड बैटिंग करने भी आ जाते हैं। लास्ट मैच में इन्होंने एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया था because दोस्तों BYR की टीम देखो तो चार ही ओवर में मैच हार गई थी, तो that's why दोस्तों क्यू मोहम्मद को बॉलिंग करने का चांस नहीं मिला था लास्ट मैच में। बट या फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग किया था, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे और आपको दोस्तों चार विकेट प्रोवाइड किए थे, that means performance अच्छा रहा है। नीचे आएगा you Khan, most important pick में से एक है दोस्तों। आप क्या कर सकते हो, यू खान को स्मॉल लीग में रख लेना और ग्रैंड लीग में दोस्तों यू खान और नीचे से एम खान, ये दोनों प्लेयर को दोस्तों आप रोटेट कर सकते हो क्योंकि दोनों दोस्तों आपको मेनली बॉलिंग से ही पॉइंट देते हैं और दोनों दो दो ओवर बॉलिंग भी करते हैं। बात करें यू खान का अभी तक कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो इस टूर्नामेंट में अभी तक देखिए तो इन्होंने दो मैच खेला है जिसमें आपको बॉलिंग से तीन विकेट प्रोवाइड किए और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। वहीं एम खान का कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो इस टूर्नामेंट में एम खान ने भी दो मैच खेला है जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए और दो मैच में इन्होंने भी दोस्तों चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग किया है। तो that's why दोस्तों मैं बोल रहा था आप ये दोनों प्लेयर को रोटेट भी कर सकते हो और ऐसे आप कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे आप ऑलराउंडर सेक्शन से अनलिमिटेड खिलाड़ी रख सकते हो टीम में, तो आप ये दोनों प्लेयर को रख भी सकते हो। ये दोस्तों ऐप पे डिपेंड करता है कि आप किस ऐप पे खेलते हो और वहाँ पे कितना प्लेयर को रखना आपके टीम में कंपलसरी होता है। फिर ऊपर ये आपको एक ऑप्शन मिलेगा ए मोहम्मद, इन्हें भी दोस्तों हम लोग ड्रॉप नहीं कर सकते, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में आपको ट्राई करना है और आप चाहो तो इन्हें दोस्तों वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे और आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी कर लेते हैं। टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस देखें तो दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 47 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों दो मैच में आपको बॉलिंग से दो ओवर बॉलिंग भी की और एक विकेट प्रोवाइड भी की है।
नीचे आएगा दोस्तों आपको ए मुमताज का ऑप्शन मिलेगा, ओपन बैटिंग करने आएंगे और दो ओवर बॉलिंग करेंगे, मात्र बाईस परसेंट सिलेक्शन है आपके लिए दोस्तों, एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर बन सकते हैं इस मैच में। परफॉर्मेंस देखें अभी तक कैसा रहा है तो इस टूर्नामेंट में दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से छब्बीस रन स्कोर किए और दो मैच में आपको एक विकेट प्रोवाइड भी किया और तीन ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में आइएगा दोस्तों आपको परवेज का ऑप्शन मिलेगा। परवेज दोस्तों इस टूर्नामेंट में बहुत अच्छा बॉलिंग की है और मैक्सिमम विकेट दोस्तों जानते हो इन्हें कैसे मिलता है, शॉर्ट बॉल पे फेंकते हैं ये, बहुत शॉर्ट बॉल फेंकते हैं। एक ओवर में भी दोस्तों आपको चार बॉल शॉर्ट को फेंक दे, स्पीड अच्छा है इसलिए दोस्तों बैट्समैन जैसे ही मिस टाइम करता है कैच उठ जाता है। टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस ही देखें तो अभी तक इन्होंने दो मैच खेला है जिसमें आपको चार विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और तीन ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको वासिल का ऑप्शन मिलेगा, अच्छे बॉलर है और इनका भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है टूर्नामेंट में। अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको तीन विकेट प्रोवाइड भी किए और दो मैच में दोस्तों कंप्लीट इन्होंने तीन ओवर बॉलिंग भी किया है। मैं राइट now दोस्तों इन्हें टीम में रख रहा हूँ, लेकिन इनके जगह पे दोस्तों यदि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो और मिनी जीएल खेल रहे हो तो नीचे दोस्तों आपको एस नाजी और दोस्तों नासिर, ये दोनों प्लेयर को दोस्तों आप रोटेट कर सकते हो। कैसे रोटेट करोगे आप दोस्तों, नाजी को मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो जो 300-400 मेंबर वाला लीग होता है, और नासिर को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में उनके जगह ट्राई कर सकते हो। दोनों का परफॉर्मेंस देखें तो नाजी ने दोस्तों अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। और वहीं दोस्तों नासिर का यार लक खराब रहा है, इन्होंने बॉलिंग कंप्लीट किया है, अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको बॉलिंग से देखो तो चार ओवर बॉलिंग की है बट विकेट नहीं मिला है। लेकिन ध्यान रखना दोस्तों नासिर सभी मैच में एक ओवर बंदा ये डेथ में बॉलिंग करने आता है, अभी तक नहीं मिला है इसलिए सिलेक्शन परसेंटेज कम है, लेकिन मिलेगा तो दोस्तों आपका ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा कर सकता है। तो यदि आप रिस्क ले सकते हो तो आप इन्हें रोटेट कर सकते हो। नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको एफ आजिम का ऑप्शन मिलेगा, अच्छे बॉलर है, टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस देखे तो दो मैच खेले जिसमें आपको चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग की और एक विकेट प्रोवाइड किए। यदि आप इन्हें टीम में रखना चाहते हो तो आपको एक रोटेशन करना पड़ेगा। रोटेशन क्या है दोस्तों, इधर से आप ए मुमताज को ड्रॉप करके दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, और स्पेशली तब करना जब दोस्तों BYR की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे, ठीक ना। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, दोस्तों कैप्टन मेरे एम यू रहेंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं ए मुमताज के साथ जा रहा हूँ। वाइस कैप्टन दोस्तों आप सेफ भी जा सकते हो, सेफ जाने के लिए दोस्तों आप ए मोहम्मद नहीं तो ऊपर से ए अली को ट्राई कर सकते हो। मैं थोड़ा सा डिफरेंट जा रहा हूँ क्योंकि देखो ए मुमताज ओपन बैटिंग भी कर रहे हैं और आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं। जनता नहीं ट्राई कर रही है लेकिन आप स्टिल करना चाहते हो और थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो तो आप जा सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है, आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है और टॉस को दोस्तों ध्यान में रखे मेरे को इसमें से कोई भी चेंजेस करना होगा तो आपको फाइनल कॉम्बिनेशन दोस्तों मैं फिर से अपडेट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट सीजन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.